सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की कार्यपत्रिका संख्या इक्यासी के बारे में, जो हिंदी विषय की मेरे संघ की औरतों से ली गई है और तिथि के आज की दो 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 हज़ार बाईस है और कक्षा नौ की है। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। पर उसके पहले बता दूं कि आप सभी वीकली और डेली बहुत सारे प्राइज जीत सकते हो, बस उसके लिए कर लिया करो वीडियो को लाइक, चैनल को कर लिया करो subscribe, फुल वीडियो को वॉच करके कमेंट किया करो, इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर करा करो। अगर आप ऐसा करते हो तो आप में से कोई तीन लक्की विनर होंगे जिन्हें हम क्या देने वाले हैं प्राइस। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। प्यारे बच्चों, इन कार्यपत्रिकाओं के माध्यम से अब तक हमने अपने पाठ्य पुस्तक क्षितिज के भाग एक के पाठ के बारे में चर्चा की जा रही है। आइए आज कार्यपत्रिका की कृति के पाठ मेरे संग की औरतों पर चर्चा करते हैं, जिसकी लेखिका कौन है? लेखिका हैं गागरी जी। चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। कौन? माँ जी ने इत्मीनान से पूछा। जी मैं। चोर ने युगों से चले आ रही परंपरा असंगत जवाब दिया। पानी पिला, माँ जी ने कहा। चोर ने क्या कहा? जी मैं। चोर झिझक कर रह गया। माँ जी तब तक माँ जी ने बिस्तर के बराबर में टोटल कर देखा, चौकी थी, लोटा खाली था। ऐसा कर उन्होंने कहा, यह लोटा ले और कुएं से पानी भर ला, पर देख कपड़े कसकर बांधे रखियो और तरीके से खींचना। चोर घबरा गया। अंधेरे में इन्होंने कैसे जान लिया कि उसके मुंह पर कपड़ा बंधा है और कमरे से भाग गया। भगवान से उनका तार जुड़े होने की खबर उसे थी, पर बुढ़िया भंग की छनती होगी, एकदम से यकीन ना हुआ। ऐसे से इसी से कुछ हैरान परेशान हो उठा। जल्दी कर भाई, तभी माँ जी ने कहा, बड़ी प्यास लगी है, पर मैं तो चोर हूँ। मेरी घबराहट और धर्म संकट के चोर सच कह गया। हुआ करे हुआ करे, माँ जी ने कहा, प्यास से को पानी तो पिला, पर देख मेरा धर्म ना बिगड़ियो। लोटे में मुंह से कपड़ा हटाइयो, हाथ रगड़ कर धो लीजिएगा और पानी कपड़े से छान कर भरियो।
आप चोर के हाथ से हाथ का पी लोगी? कहा ना, रगड़ कर धो लीजियो। सब नाच गाने में लगे हैं, तेरा और भगवान की सेवा कौन करे, कौन धारा है। जो पिलाएगा भगवान वही वही उसके बारे में ढेर है। सुनकर ऐसा कि लोटा उठाकर चल दिया। पूरे एहतियात से साथ पानी भरकर लोटा तो पहरेदार ने घेरा दबोचा। कुएं पर देख लिया गया था। तब माँ ने लोटे का आधा पानी खुद पीकर बाकी चोरे को पिलाया और कहा, एक लोटे से पानी पीकर हम माँ बेटे हुए। अब बेटा चाहे तू चोरी कर चाहे खेती। बेटा बेचारा किस लायक रह गया होगा, सो रोमांचक धंधा छोड़ खेती से लग गया। सालों साल लगा रहा। जब मैंने उसे देखा तो बड़ा भला मानुस बूढ़ा हो, मुझे डर डर हैरान सा। अब खानदानी विरासत कहिए या जीवाणुओं का प्रकोप, उन दोनों संकी बुढ़ियाओं के बीच में अच्छा फंसी। एक तरफ माँ जी की चलती और अपने लड़के के होने पर हीन भगवान मन से नहीं उपजी, दूसरी तरफ नानी से चलते देश की आज़ादी को लेकर नहक रोमानी ही रही। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया है। आशा है कि आप गद्यांश को पढ़ा व समझा लिया होगा। इस गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर को खोज कर लिखिए। चोर किसके कमरे में घुस गया? तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं लिखवा देता हूँ। तो बेटा इसका उत्तर क्या हो जाएगा? चोर लेखिका की दादी जिस कमरे में सो रही थी उसमें घुस गया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है? तर्क के साथ बताइए कि माँ जी ने चोर को पहचान लिया था। चलिए देखते हैं इसका उत्तर। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? हाँ, शायद भगवान से तार जुड़े होने के कारण लेखिका की दादी इस बात का अंदाजा था कि वह चोर ही होगा, पर यह यकीन नहीं कह पा रही थी। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है? चोर ने माँ जी की बात क्यों मानी? चलिए देखते हैं इसका उत्तर।
तो बेटा इसका उत्तर लिख लीजिए, लेखिका की माँ ने चोर को पानी मंगवाया। इस काम से जब चोर पकड़ा गया तो लेखिका की माँ ने उसे कहा कि पानी पिलाने के नाते उन वह उनका बेटा हो गया। तो बेटा यह माँ की जगह पर लिख दीजिएगा दादी माँ, ठीक है, क्या लिख देंगे, दादी माँ आप लोग लिख लीजिएगा। यहाँ भी माँ की जगह पर दादी माँ कर दीजिएगा आप, ठीक है, ये ज़्यादा सही रहेगा। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो आपका अगला प्रश्न क्या है, अगला प्रश्न है, ठीक है, माँ जी की बातों का चोर पर क्या प्रभाव पड़ा। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर। तो बेटा इसका उत्तर लिख लीजिए, लेखिका की माँ ने चोर से पानी मंगवाया। इस पर जब चोर पकड़ा गया तो उसने कहा कि पानी पीने के नाते वह उनका बेटा है और हो गया है और उसकी मर्जी यह है कि चोर या तो चोरी करे या खेतीबाड़ी। इस बात पर चोर इतना गहरा असर हुआ कि उसने चोरी छोड़ दी और खेतीबाड़ी करने लग गया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, लेखिका पर उसकी माँ और नानी का क्या प्रभाव पड़ा। तो बेटा इसका उत्तर क्या हो जाएगा, लेखिका पर उनकी दादी नानी का विचार विचारों का विचारों का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा, इसी कारण से वह यह कहानी लिख पाई। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो बेटा अगला प्रश्न क्या है, आपको गतिविधि दी गई है, अपने आप अपने परिवार की महिलाओं सदस्यों को किस प्रकार से प्रभावित हैं, सोचिए और सदस्यवार बातें लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर जो है मैं आपको लिख कर दिखाता हूँ। जैसे मान लो आप मम्मी हो, ठीक है, आपकी माँ जो हैं उनसे आप कैसे प्रभावित हो, तो आप लिखोगे मेरी माँ बहुत मेहनत करती हैं और मैं भी इस प्रकार पढ़ाई में मेहनत करना चाहता हूँ। करना या करना चाहती या चाहता चाहता हूँ, ऐसा आप लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से मम्मी पापा दादी बाबा जिससे जिस तरीके से आप प्रभावित हो उनके बारे में आप यहाँ लिख दोगे। चलिए आगे आपकी कार्यपत्रिका होती है यहीं समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। धन्यवाद प्यारे बच्चों।